साथ ओक्टोबर को इस्राइल और हमास के बीच युद्ध शुरू होने के बाद से मिडल इस्ट में इरान समर्थित कई मिलिशिया ग्रूप एक्टिव हुए जो गाजा में हमास का समर्थन और फिलिस्तिनियों को लेकर इस्राइल समेथ अमेरिका पर हमलावर है इस बीच इराक के सबसे शक्तिशाली आतंक की संग्ठन कताईब हिजबुल्ला ने एक बार फिर अमेरिका को हड़काते हुए इराक छोड़ देने की धम की देडाली है आयसाना करने पर फिर से इराक में अमेरिकी सेनिटिकानों पर भीचर बंबारी शुरू करने की बात दोहराई मालूमों कि इरान समथित इस गुट ने अमेरिकी सेनिकों पर बीते हमाईनों पहले हमलों को रोकने का एलान कर सब को चौका दिया था हाला के फिर कताईब हिजबुला ने पुराना राग अलापते हुए अमेरिकी सैनिकों की जल्द से जल्द इराक खाली करने की चेतावनी देकर इलाके में तनाओ को बढ़ा दिया है बताते चले कि वाशिंग्टन और बगदाद इराक में अमेरिकी सैनिकों की निकासी पर पहले से ही कई दोर की बात चीट कर चुके हैं अमेरिकी सैनिक इस्लामिक स्टेट आफ एराक एंड सीरिया यानी आईएस आईएस के खलाफ बने वेश्वी गडवंदन के रूप में साल 2014 से तैनात हैं फिलाल इराक में करीब 2500 अमेरिकी सैनिक मौझूद हैं कताईब इस्लामिक के प्रवक्ता अबू अली अल असकरी ने कहा सैनिकों को वापस बुलाने और इराक में अपने जासुसी ठिकानों को नश्ट करने में अमेरिकी दुश्मन की गंभीरता को नहीं समझा हमने उन्हें हटाने के लिए इराकी सरकार की ओर से भी जरूरी गंभीरता नहीं देखी और तलबे के अमेरिका कताईब इस्लामिक को इराक का आतनकवाली संगठन मानता है इसके लड़ाकों में इस्राइल हमास युद के बीच मिडल इस्ट में खास तोर से इराक और सीरिया में अमेरिकी सेनिकों को 165 से ज़्यादा बार निशाना बनाया हाला कि जन्वरी के आखर में अमेरिका ने घातक जोनों से कताईब इस्बुल्ला समेत इरान समर्तिर कई चरम पंती समुहों के खिलाफ दरजनों हमले किये इसके बाद कताईब इस्बुल्ला ने सब को चौकाते हुए ऐलान किया था कि वो अमेरिकी सेना पर अपने हमले रोक रहा है बताते कि साल 2003 में इराक पर अमेरिकी सेना के हमले के बाद बना कताई रिजबुल्ला इरान के सबसे करीबी इराकी सश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष ऐसा दाबक किया जाता है कि केज को इरानी इस्लामिक रिवोलुशनरी गार्ड कॉप से ट्रेनिंग, हधियार और आर्थिक मदद मिलती रहती है ऐसे भी काफी एहम रहेगा कि अमेरिका इन धंकियों को कितना सीरियस लेता है वह झाल सकता है